नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कगना और स्वागत है आज की सीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं TVS Ronin के बारे में, TVS की एकदम नई नवेली बाइक, सब कुछ जो है इस बाइक के बारे में नया है, फटा फट इस बाइक के बारे में देखते हैं कि क्या कुछ दिया गय से लेके 1,70,000 तक मिलती है यह वाला जो टॉपन ट्रिम है, ड्यूवल शेड, ड्यूवल चैनल, यह वाला 170 का है, बाकि से नीचे वाले में ड्यूल चैनल EBS नहीं मिलेगा, उससे नीचे वाले में सिंगल टोन जो है, वो कलरगा मिलेगा, यह मोटा मोटा मोटी दिफरेंसे स्मार्ट कनेक का, उसकी भी में बात कर लेता हूँ, सबसे पहले आगे की तरह मैं काम करता हूँ, चाबी जो है वो लगा देता हूँ, यहाँ पर इसकी चाबी लगती है, और आपको DRL दिखाता हूँ, काफी सुन्दर, ओर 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 दिखाता हूँ, अगर गाड़ी नीट्र यह मैं आपको रात में चलाने के बाद ही बताऊंगा, इस वीडियो में मैं गाड़ी चलाने ले रहूँ, चलाऊंगा मैं जो है अकली वीडियो में वाइक, यहाँ पे आपको गोल्डन कलर के अपसाइड दाउन फोक्स लिख रहे है, यहाँ आपके बास में 17 इंचिस का व न्यूटन मिटर का टॉक जो है यह पटिकलर एंजन देता है, और यह एंजन मेटेड है, एक 5-speed transmission के साथ में जो यहाँ लगा हुए है, अब यहाँ पे slipper clutch जो है, वो भी मिलता है, overall clutch काफी, light यहाँ पे feel हो रहा है, और adjustable levers है, जो lower trim है, उसमें भी same levers आते हैं, वाँ अट अ जो है, वो levers नहीं होते हैं, पर यहाँ पे lever जो है, वो adjustable है, अब यह आपको touch screen, not touch screen, गाडियों की बहुत आतो पड़गी है, बाइक में touch screen नहीं आती है, आती है कुछ-कुछ है, यहाँ पे नहीं है, तो यहाँ पे जो आपको multiple चीज़ें offer की जाती है, इसमें आप देख प पा रहे हैं, इधर से आप mode switch करेंगे, तो trip A, trip B, उसके बाद में, आपके पास में distance to empty दिखाता है, यह चीज़े दिखाता है, और यह मेरे phone से connected है, यह smart connect, तो मेरा phone जब में खुलूंगा, तो you can see, यहाँ पी जो Ronin app है, अगर आप के लिए लिए ली देख पाएं, तो इस अभी यह command आ रहा है, तो bike जो है, वो आपका command सुनने लगीगी, फिर you can give any command के navigate to me, यह अभी में इतनी सारी बाते बाते बोल रहा हूं, तो यह probably confused होगी होगी, तो मैं क्या करूंगा, आपको यहाँ पे navigation हाथ से लगा के बताऊंगा, और जैसे मानलो कि मैं इसको बोलता हू और यह मुझे navigation अब जो है, जैपूर का लग गया, अब मेरा फोन यह बंद है, तब भी यह सारे काम हो सकते हैं, और यहाँ पे आप देख पारे हो, कुछ information एड होगी ही, जिसमें मुझे आगे किदर मुणना है, किते मेटर बाद में मुणना है, ETA टाइम क्या है, जैपू बाद दूर है, फिर यहाँ पे आप देख पारे है, यह मोड बटन जिसको अगर आप दबाएंगे, तो मोड यहाँ पे चेंज होता जाएगा, पूर नेटवर्क मेरे फोन का दिखा रहा है, पूर नेटवर्क मोड जो है, वो दो आते है, आपके पास में रेइन मोड और अ आपके पास में गियर पोजिशनिंग है, कि न्यूटरल है या क्या है, वो सब जीदे आप यहाँ देख सकते हैं, यह इतना सा इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर जो है आपके पास में, अवर आल यहाँ से देखने में, एक बार की कैमरे में और लग सकता है, बट हमें जो है आप है, सब इसके बाद में यहां पर आपके पास में जो है हाई भी लौ भी पास का स्विच है, हाँ गाड़ी में ही हजार लाइट warto करें, चलती बाइक में हजार लाइट नहीं यूज़ कीजाती है, नों मेटर आप आप अपने ग्रूप में राइड कर रहे हो, यहां पर आप जियो देख पारे हो, यह अपने पास में प्रियरे टेच लाइट, काफी स्लीक, काफी अच्छी लगती है, यह मेटल का पाट है, हाँगी फ्रेंट वाला जो है, वो मटगार प्लास्टिक का है, रियर में भी आपको 17 इंचिस का विल दिखता है, और 240 mm का डिस्क आपको यहां देख पारे हो, डूल चैनल EBS है, और साइज अगर आप जानना चा सब्सक्राइब, यह में इसके बाता है, और यह में तो अब आपको इस तरीकी के लुक्स बात करेंगी, अब तो मैं एसे कैसे कमें नहीं बता आए तो, और 14 लेटर का टैंक है, अगर आपको बहुता है, और 14 लेटर का ताइंक इसाद में फूल इसे सिख्या मेलेगी, वो करने चलाओंगा तब इसके बारे में बात करेंगे अभी तुम मैं से कमेंट कर दूँ ऑई तब गाडी जो है बहुत सारी एकसेसरी के साथ में भी आईगी जिसमें आप जो है यहां पे टैंक में ग्रिब भी लग जाती है आपके पास में फ्रेंट में काउल भी लग जाता है और multiple accessories जैसे के bag वागिरा जो है वो भी TVS ने उसको Ronin की gears के नाम से निकाला है कि Ronin की multiple gears होंगे, jacket, jacket, shoes वगरा, काफी सारी चीजें जो है वह यहाँ अवेलेबल होगी बट आपको जो है किसी भी तरीके का हुई mechanical अपग्रेड यह जो पावर बढ़ा दे है ऐसा कुछ भी चीज जो है वो अवेलेबल नहीं है जो मोटी मोटी चीजे है वो इधर उदर या तो किसी तरीकी का practicality या overall जो है looks वगर को enhance करने वाली accessories ही अवेलेबल है अब देखो बाइक जो है वो लग तो सुन्दर रही है और चीजें फीचर जो है वो भी काफी च्छे देदी है इंफेक्ट exhaust node जो है वो भी अच्छा लग रहा है बाई का लेकिन चलाने में कैसी है और बाकी चीजें value for money है यानि फीचर सही से काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं ये next video यानि कि जो ride करूंगा मैं उसके बाद धंग से आपको निचोड निकाल के बताऊंगा कैसी लग रहे है अगली वीड़े देकल दोस्तों है helmet पहने है cdl पहने है सुरक्षी चली धन्यवाद